कोई सरकार का मंत्री होती, मुख्यमंत्री मेरे से बहस कर ले। पहले ऑफलाइन परचेज होती थी, किसान आता था मंडी के अंदर। सरकार क्यों बेमतलब की आड़ती को तंग करने में लगी है? हर अनाज की खरीद आड़ती के माध्यम से होनी चाहिए। मैं दावे के साथ कहता हूं, हरियाणा में एक भी आदमी बेरोजगार रहने नहीं देंगे। पूरे हरियाणा के अंदर मार्केटिंग बोर्ड बनाकर पूरी प्रदेश के अंदर मंडियां सरकार द्वारा बनाई गई है और सरकार द्वारा ही अनाज मंडियों में दुकानें जो बेची गई है, अलाटमेंट की गई है। मगर बड़े अफसोस से कहना पड़ता है, सरकार ने कपास और सरसों, जिसको सदियों से जो 2.5% हमारा कमीशन था, वो कमीशन ख़त्म कर दिया। दूसरी बात, जहां गेहूं के ऊपर हमें 2.5% आड़त मिलती थी, धान पे 2.5% आड़त मिलती थी, उसको कम कर दिया। एक तो सरकार से हमारी मांग है, जितना भी अनाज मंडी में बिकने के लिए आए, किसान के खेत में पैदा हो, उस हर अनाज के ऊपर 2.5% दामी आड़ती को मिलनी चाहिए, ये जरूरी है। मंडियों के अंदर, एक मंडी के अंदर मान लो एक व्यापारी है, उसके परिवार में 4 व्यक्ति भी है, 5 भी है, 6 भी है, 3 भी है। हमने पिछली सरकार से एक मंडी की एक दुकान के अंदर 2 आड़ती लाइसेंस लेके व्यापार कर सकते थे, क्योंकि 20 बाई 80 की दुकान है। मगर इस सरकार ने क्या किया, वो 2 की बजाय एक लाइसेंस रिन्यू करेंगे, 2 नहीं करेंगे। पहले मंडी के बूथों पर भी लाइसेंस बनाने का आदेश थे और रिन्यू करने के आदेश थे, वो भी सरकार ने बंद कर दिए। मगर सरकार मंडी को ओपन तो कर रही है, और कोई चीज़ का प्लाई का व्यापार, लोहे का व्यापार, सीमेंट का व्यापार, और तो व्यापार कर सकता है। मंडी का हमारा व्यापारी, हमारा आड़ती मंडी का व्यापार एक दुकान में 2 नहीं कर सकता, बल्कि 4 होने चाहिए, 2 नीचे हो, 2 ऊपर हो। किसान को आराम मिले, किसान अपनी फसल लाए, आड़ती जल्दी परचेज करे और किसान अपनी फसल बेच के घर जाए। आड़ती जितने ज़्यादा होंगे उतनी जल्दी परचेज होगी। ये कौन सा सिस्टम है, ये कौन सा कानून है? भी हम ही एक लाइसेंस रिन्यू करेंगे। दूसरी बात, यहाँ तक कि इस टाइम आप देखोगे सरसों का सीजन 20 फरवरी से मंडियों में सरसों आई।
बरसात हुई, ओलावृष्टि हुई, जिसके कारण सरसों का नुकसान भी होया और गेहूं का नुकसान भी हुआ। मगर जो सरकार बार बार दावा करती है, हम एमएसपी के ऊपर 5450 रुपये के अंदर सरसों खरीद कर रहे हैं, जबकि किसान ने 20 फरवरी से अपनी औने पौने दामों में सरसों बेच दी। ये कुदरत की मार है। सरकार को मंडी के आढ़ती के माध्यम से सरसों की परचेज करनी चाहिए ताकि मंडी के आढ़ती को कमीशन मिले और सरकारी एजेंसी उसका परचेज करे। ये स्थिति है, आप धक्के खाएंगे, किसान की परचेज आज भी नहीं हो रही। उसके अलावा जहां आप देखोगे जी क्या स्थिति है, 1 अप्रैल से मुख्यमंत्री जी का बयान था, सरकार का बयान था, हमने 408 मंडियां गेहूं की बना दी है, जिसमें मंडियों के अलावा गांवों में सेंटर बनाते हैं, वो सेंटर बन गए। और मैं बताना चाहता हूं, मैं लगातार 15 दिन से मैं मंडियों के दौरे पे हूं और मैं जगह जगह मीटिंग कर रहा हूं। आज हालात क्या है, मंडियों में मूलभूत सुविधा नहीं है। आप जगह मंडी, hisar की मंडी जो मतलब सबसे बड़ा मतलब हरियाणा का दिल कहता है, आप जाकर चेक कर लो, सफाई व्यवस्था नहीं है, चौकीदार नहीं है, यहाँ तक कि पानी की व्यवस्था भी मंडी ऐसे हमारे प्रधान राम अवतार जी बैठे हैं, पवन जी बैठे हैं, इन लोगों ने अपने खर्चे से करनी पड़ रही है। ये आपके पड़ोस के अंदर ही किसान भवन बना है। मैं मुख्यमंत्री आज ही बयान सुन रहा था, हम हर प्रकार की सुविधा दे रहे हैं, एक एक फसल का दाना खरीदेंगे, किसान के लिए हमने ठहरने की, खाने की, चाय पानी की व्यवस्था कर रखी है। जहां तक कि जो किसान भवन बना हुआ है उसके अंदर तो मार्केटिंग बोर्ड ने खुद का ऑफिस बना रखा है। कहाँ किसान ने ठहरावेंगे, कोई चाय की व्यवस्था नहीं, पानी की व्यवस्था नहीं, जो भी व्यवस्था है आज मंडी की एसोसिएशन, मंडी की व्यापारियों द्वारा की जा रही है, ये बताने की बात है। और जहां तक कि ये भी हाल ही में मुख्यमंत्री अभियान था, हमने पिछली फसल का मुआवजा दे दिया और अब हम फसल का मुआवजा देने जा रहे हैं। और यही मुख्यमंत्री जी ने, आपने सुना होगा, 21 मार्च को विधानसभा में बयान दिया था, एक हफ्ते के अंदर अंदर स्पेशल गिरदावरी करके किसानों को मुआवजा दिया जाएगा। आज 14 दिन हो गए और किसान की कपास 2020, 21, 22, 3 साल का आपके सामने करोड़ों रुपए मुआवजा बाकी पड़ा है, आज तक मुआवजा नहीं दिया। hisar सेक्रेटरीट, बालसमंद, आप देखोगे आदमपुर, सरसा, फतेहाबाद, जींद, भिवानी, सब किसान धरना प्रदर्शन लगाए बैठे हैं। किसी प्रकार का करोड़ों रुपए वो मुआवजा नहीं। मेरी सरकार से एक अपील है, जहां तक कि जो सरकार वायदा करती है, घोषणा करती है, उसको पूरा करे। जहां तक कि क्या है, किसान की फसल तुरंत प्रमाण से खरीदी जाए। और ये पोर्टल जो है, ये पोर्टल जो है, इनका पोर्टल फैल है। जब सरकारी फैल और मुख्यमंत्री फैल है तो पोर्टल किसे कामयाब होगा? आधे टाइम पोर्टल चले, आधे टाइम पोर्टल नहीं चलता। और मैं दावे के साथ कहता हूं, कोई सरकार का मंत्री होती, मुख्यमंत्री मेरे से बहस कर ले, जहां सरसों की बात कर रहा हूं मैं, सरसों किसान की 3-3 महीने से पोर्टल पर चढ़ी कौन, लेवे कौन का। तो जो भी अनाज की परचीज है, सरकार को ऑनलाइन के साथ ऑफलाइन दोनों चालू करनी चाहिए। जो मर्जी भेज दे। पहले ऑफलाइन परचेज होती थी, किसान आता था मंडी के अंदर, आया गेट पर पास कटवाया, आड़ती की दुकान का आगे अनाज घेरता था, मार्केट कमेटी के सेक्रेटरी इंस्पेक्टर आते, बोली करवा कर और हाथों हाथ अपना अनाज बेच कर किसान चला जाता, पैसे घर ले जाता था। वो सिस्टम बढ़िया था। सरकार क्यों बेमतलब की आड़ती को तंग करने में लगी है, वो मजदूरों को तंग करने में लगी है, किसानों को तंग करने में लगी है। और मैं एक आपको नहीं बताता हूँ, ये कहते हैं हम समय पे भुगतान करते हैं 72 घंटे में, 15-15 दिन तक अनाज का उठान नहीं होता। सरकार को ठेकेदारों पर, जो ठेकेदारों को जो ठेका देते हैं उठान का, उनको चूड़ी कसनी चाहिए और उनको क्या है, 24 घंटे के अंदर अंदर अनाज का उठान हो। उठान में देरी करने पर उसके ऊपर जुर्माना और उसका लाइसेंस रद्द करना चाहिए, ताकि किसान को तकलीफ ना हो, आड़ती को तकलीफ ना हो। ये मान लो गेहूं परचेज हो गई, किसान ना गेहूं तो बेच कर जाता रहेगा, आड़ती की दुकान का आगे पड़ी है, 15 दिन तक उठान ना हो, ऊपर से गर्मी पड़ेगी, 1 किलो 1.5 किलो 2 किलो 500 ग्राम वो गेहूं कम हो जाएगी, कमीशन तो आवा थोड़ा, घटती आवेगी ज़्यादा है, पैसे आवेंगे लेट, हम तो मर लिए। यहाँ तक कि पिछली बार गेहूं का जो कमीशन था, 100-100 बार आवाज मारने के बावजूद 1 साल के बाद तो कमीशन मिला गेहूं का, उसके अंदर भी 3 रुपये 37 पैसे काट लिए गए। और मजदूरों की पलीदारी भी 1 साल के बाद मिली। मजदूरों पलीदारी का जो पैसा था आड़तियों ने अपने घर से देना पड़ा। ये मैं सरकार से कहना चाहूँगा, सरकार जैसे ही अनाज की परचेज करे, तुरंत जैसे किसान को भुगतान करे, उसके साथ साथ आड़ती का कमीशन भी उसके साथ आड़तियों को मिलना चाहिए। ये हमारी सरकार से मांग है और सरकार को इसकी तरफ ध्यान देना चाहिए। और मैं कहता हूँ, ये मंडियां जो है, अगर प्राइवेट मंडियां बंद हो गई और बर्बाद हो गई तो समझ लेना देश की अर्थव्यवस्था बिगड़ जाएगी, किसान बर्बाद हो जाएगा, आड़ती तो गया ही गया, किसान भी बर्बाद हो जाएगा। तो सरकार को सोचना चाहिए किसान, आड़ती, मजदूर क्या हित के अंदर काम करना चाहिए। हर अनाज की खरीद आड़ती के माध्यम से होनी चाहिए। 2.5% दामी कब की है, कितने सालों से है, हम तो बढ़ा भी नहीं है, ना बढ़ाई की ना मांगी है, तो भी उसके अंदर कटौती, किस बात की कटौती कर रहे हो भाई? आप जो 35 रुपये वाला जो कहते पेट्रोल देंगे 60 रुपये वाला, वो तो आपने 100 पार कर दिया। जो रसोई गैस सिलेंडर था जो आपका 410 रुपये का मिलता था, कहते 250 देंगे, वो 1150 कर दिया। आज महंगाई सर चढ़ के बोल रही है, बेरोजगारी सर चढ़ के बोल रही है। रोजगार कहाँ से मिलेगा? रोजगार तो हमारा व्यापारी देगा ना। मंडी के अंदर फसल आएगी तो हमारे आदमी मुनीम है, पलेदार है, और लोगों को रोजगार देंगे। ट्रांसपोर्टरों को, गाड़ियां वालों को रोजगार मिलेगा, गोदाम में माल है उसको रोजगार मिलेगा, ये माल सरसों ऑयल मिल में जाएगी तो रोजगार मिलेगा, गेहूं फ्लोर मिल में जाएगी तो रोजगार मिलेगा। तो रोजगार का मुख्य साधन क्या है? मुख्य साधन रोजगार का व्यापारी व उद्योगपति। और मैं दावे के साथ कहता हूं, अगर सरकार व्यापारियों की समस्याओं को दूर करे, व्यापार व उद्योग को बढ़ावा देने के लिए उचित कदम उठाए और रियायतें दे, मैं दावे के साथ कहता हूं हरियाणा में एक भी आदमी बेरोजगार रहने नहीं देंगे। लोगों को रोजगार दिलाने का काम व्यापार व उद्योग के माध्यम से करेंगे, इसमें कोई दो राय नहीं। पहले गांवों में छोटे छोटे उद्योग लगते थे, हैं, सारे उद्योग गांवों में थे, नमकीन का था, बरैकरी का था, पलंग थे, निवार थे, कूलर थे, पंखे थे, हैंडलूम का सामान था। आज कहाँ है? सारे बंद हो गए। साबुन तेल तक वहाँ बनते थे, आज नहीं है। लाखों जो हमारी माताएं थी, बहनें थी, युवा बेरोजगार हो गए। मैं ये कहना चाहता हूँ, आड़तियों की तरफ सरकार ज़्यादा ध्यान दे। आड़ती जो है सरकार की आँख, नाक और कान होती है, और आड़ती अगर बिगड़ जाए ना तो सरकार का डमडमा हिलाते देर कौन लगे। उन्हें पता है एक आड़ती की आवाज़ नू समझ लो दूर तक जाती है, पूरे देश में फैलती है। यहाँ कौन आता है? पलेदार आते हैं, मजदूर आते हैं और किसान आते हैं। कितने गांवों के किसान, hisar के अंदर 100 आसपास के जो गांव है यहाँ माल लेने आएंगे, इसी प्रकार अग्रवाल आएंगे, इसी बरवाल आएंगे। तो ये नू कह दे कुछ नहीं तो नू समझ लो सरकार साफ, और नू कह दे सरकार अच्छा काम कर रही है तो सरकार की बल्ले बल्ले नहीं, थल्ले थल्ले होते 2 मिनट लगती है।